Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको basoda यानी कि शीतला सप्तमी या अष्टमी वर्ष 2022 में कब मनानी है, इस दिन हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए और पूजा की विधि क्या होती है, वो सभी बातें आप सभी को बहुत ही कम समय में बताने वाली हूँ। शीतला सप्तमी या अष्टमी का व्रत चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी या सप्तमी तिथि को किया जाता है। इस दिन को basoda भी कहते हैं। basoda यानी बासी भोजन। इस दिन बासी भोजन खाया जाता है और माता को भी बासी और ठंडे भोजन का ही भोग लगाया जाता है। जिस दिन शीतला माता की पूजा करनी होती है उसके एक दिन पहले ही भोजन बनाकर रख लिया जाता है। जिसके यहाँ अष्टमी को पूजा होती है वो सप्तमी को भोजन बनाकर रख लेते हैं और जिनके यहाँ सप्तमी के दिन पूजा होती है वो लोग षष्ठी को भोजन बनाकर रख लें। भोग के लिए और सेवन के लिए जो खाना तैयार करें उससे पहले रसोई घर को साफ़ कर लें, इसके बाद ही खाना तैयार करें। और अष्टमी के दिन शीतला माता को भोग लगाकर ही खाना खाया जाता है। शीतला अष्टमी के दिन घर में ना ही चूल्हा जलाया जाता है, यहाँ तक कि माता को भी दीपक बिना जलाए ही समर्पित किया जाता है और ना ही माता की पूजा में हवन वगैरह किया जाता है। शीतला माता का व्रत पूजन करने से गर्मियों के कारण होने वाले जो रोग होते हैं जैसे ज्वर, चेचक, खसरा इत्यादि, इनसे मुक्ति मिलती है। इस व्रत को ज़्यादातर घर की महिलाएं अपने बच्चों और परिवारजनों के अच्छे स्वास्थ्य के लिए करती हैं। ऐसा माना जाता है कि शीतला माता का पूजन करने से शीतला माता धन धान की कोई कमी नहीं रहने देती घर में। शीतला माता को स्वच्छता और शीतलता की देवी माना जाता है। इन्हें चेचक और खसरा जैसे रोगों की देवी भी माना जाता है। इस दिन को basoda इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस दिन के बाद से बासी भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस दिन के बाद से गर्मियों की शुरुआत हो जाती है। बासौड़े के दिन रसोई घर का भी पूजन करें, बस थोड़ा ध्यान रखें माता के पूजन में अग्नि नहीं जलाई जाती है, दीपक, हवन, चूल्हा कुछ नहीं जलाया जाता है। इस दिन नए वस्त्र, ऊनी वस्त्र और ज़्यादा गाढ़े रंग के वस्त्र यानी काला, नीला, लाल इस रंग के वस्त्र ना पहनें। कोशिश करें हल्के रंग के निर्मल वस्त्र पहनें। अगर आपको नए वस्त्र पहनने ही हैं तो आप उन्हें धुलकर पहनें। इस दिन नई झाड़ू, नए सूप की पूजा जरूर करें, लेकिन इनका प्रयोग ना करें। और माता शीतला के वाहन गधे को भी यथाशक्ति हरा चारा इत्यादि खिलाएं। इस बात का भी ध्यान रखें कि घर का कोई भी सदस्य गरम-गरम भोजन ना खाए और ऊनी आसन का भी प्रयोग ना करें। तो चलिए अब जान लेते हैं कि पूजा की विधि क्या है। सुबह नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्वच्छ व शीतल जल से स्नान करें, निर्मल वस्त्र धारण करें। इसके बाद माता शीतला के मंदिर में जाकर या घर पर ही माता की फ़ोटो या मूर्ति का पूजन करें। सबसे पहले माता को मीठा शीतल जल अर्पण करें। इसके बाद माता को हल्दी, अक्षत, रोली लगाएं। माता को हो सके तो रसीले फलों का भोग लगाएं। इसके बाद एक दिन पहले बनाए हुए बासी ठंडे भोजन का भोग लगाएं।
भोग में आप गन्ने के रस से बनी खीर या गुड़ के चावल और दही, इन चीज़ों का भोग माता को लगा सकते हैं। मीठे पुए का भी भोग लगाया जा सकता है। इसके बाद आटे से बने हुए दिए में घी से भीगी हुई बाती को रखकर बिना जलाए ठंडा दिया माँ को अर्पित करें। इसके बाद आप शीतला स्त्रोत या शीतला अष्टमी के व्रत की कथा पढ़ें या सुनें। फिर माता की ठंडे दिए से आरती करके पूजा को संपन्न करें। माँ की पूजा के बाद बचे हुए घी, हल्दी को बच्चों के शरीर पर लगाएं और बचा हुआ जो जल होगा पूजा का, पूरे घर में उस जल का छींटा दें और घर के सभी मेंबर्स की आंखों से उस जल को लगाएं। अगर आपके घर के आसपास कुम्हारन हो तो उसे अपने यथा सामर्थ्य कुछ दान जरूर करें। बसौड़े के दिन सिलाई बुनाई जैसे काम ना करें। साफ़ सफाई भी एक दिन पहले ही कर लें, क्योंकि उस दिन झाड़ू का प्रयोग नहीं किया जाता है। शीतला माता के स्वरूप को शीतलता प्रदान करने वाली माना गया है। माँ शीतला हाथों में कलश, झाड़ू, नीम के पत्ते और सूप धारण किए होती हैं। इनकी सवारी गर्दर्भ यानी गधा है। माता शीतला को ठंडी चीज़ें पसंद होने के कारण इस दिन उन्हें ठंडी चीज़ों का ही भोग लगाया जाता है। तो चलिए अब जान लेते हैं शीतला सप्तमी और अष्टमी किस किस दिन पड़ रही है। शीतला सप्तमी 24 मार्च दिन बृहस्पतिवार को पड़ रही है। पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह छः बजकर इक्कीस मिनट से शाम छः बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। और शीतला अष्टमी 25 मार्च दिन शुक्रवार को पड़ेगी। पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह छः बजकर आठ मिनट से शाम छः बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। आशा है वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी के काम आएगी। इसी तरह के अन्य वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करें। धन्यवाद।